नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
विजिलेंस डिपार्टमेंट ने एक रिपोर्ट में दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में नकली दवाएं होने की बात कही है। इस पर दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने चीफ सेक्रेटरी नरेश कुमार को जांच कराने का निर्देश दिया है। ये भी कहा कि मामले की जांच सीबीआई से करवाए। मामले पर भाजपा की तरफ से मनोज तिवारी और वीरेंद्र सचदेवा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसमें आरोप लगाया कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल नकली दवाओं के व्यापारी हैं, उनका सब कुछ नकली है। वहीं वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि आपके नेताओं के भ्रष्टाचार के खिलाफ पर्याप्त सबूत है, ये पार्टी पैसे की भूखी है। उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने चीफ सेक्रेटरी को लिखी चिट्ठी में कहा कि ये नकली दवाएं दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में लाखों मरीजों को दी जा रही है और शायद मोहल्ला क्लिनिक्स में भी बांटी जा रही है। उन्होंने दवाओं की खरीद के लिए की जा रहे खर्च पर चिंता जताई और दावा किया दूसरे राज्यों के सप्लायर और मैन्युफैक्चरर भी इस धांधली में शामिल हैं। सक्सेना ने विजिलेंस डिपार्टमेंट की रिपोर्ट के हवाले से कहा कि सरकारी लेबोरेटरी में जो तिरालीस सैंपल भेजे गए थे, उनमें से तीन सैंपल क्वालिटी टेस्ट में फेल हो गए, जबकि बारह रिपोर्ट अभी आनी बाकी है। इसके अलावा प्राइवेट लैब को जो तिरालीस सैंपल दिए गए थे, उनमें से पांच सैंपल क्वालिटी पर खरे नहीं उतरे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।